नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का STUDY IAS की एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं एक काफ़ी यहाँ पे इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ रही है। और बात दरअसल ये है कि जो AAP पार्टी है, ओके, Kejriwal जी की, वो ये चाहते हैं कि जो हमारी currency है दोस्तों, जो नोट वगैरह है हमारे, उन पे लक्ष्मी जी और गणेश जी की यहाँ पे तस्वीर हो। अभी गांधी जी की है, इनका ये डिमांड है बेसिकली इन लोगों की, AAP पार्टी की, कि यहाँ पे आप कह सकते हैं लक्ष्मी जी और गणेश जी की इस पे आप कह सकते हैं फोटो रहे। ये आप कह सकते हैं डिमांड है हमारी currency पे। आज की वीडियो में मैं इसी टॉपिक के बारे में आपके साथ डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा। कहीं पर कोई डाउट होता है, कुछ चीज़ें आपको क्लियर करनी है तो क्लियर आप लोग कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स वगैरह पूछ कर। ओके, चलिए अब शुरू करते हैं और एक करके पूरे टॉपिक को एनालाइज करते हैं कि आखिर क्या है ये बात, क्या कहते हैं, कौन-कौन से यहाँ पे रूल्स रेगुलेशन है जो कि हमारी जो currency पे फोटो वगैरह है इनसे रिलेटेड है, ये सब आपके साथ डिस्कस करते हैं। लेकिन आप लोग को बता दूं मैं कि 27 अक्टूबर से unacademy आप लोग के लिए बैचेज स्टार्ट कर रहा है। सी सेट के लिए आप लोग के लिए ऑफर अवेलेबल है, 31 अक्टूबर तक आप लोग अवेल कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे बता दूं कि UCSC एग्जाम होने वाला है 13 नवंबर को सुबह 11 बजे। फ्री में आप लोग एनरोल कर सकते हैं, बस आप लोग को स्कैन करना है। साथ ही EPFO की जो क्लासेज हैं ये भी लाइव हो चुकी हैं, तो आप लोग यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज अवेलेबल है दोस्तों, आप लोग इसका फ़ायदा उठाइएगा। साथ ही दोस्तों आप लोग को मैं बता दूं कि 0% की EMI अवेलेबल है, इसका भी बेनिफिट आप लोग ले सकते हैं। कंपीट ऐप हमारा लॉन्च हो चुका है, आप लोग यहाँ पे जाइएगा। फ्री में इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम है, इसका फ़ायदा भी आप लोग उठा सकते हैं। और दोस्तों अगर आप लोग को यहाँ पे हमारे जो आप कह सकते हैं नए नए जो डाउट ब्राउज़र फीचर्स हैं इन्हें यहाँ पे चाहिए, तो आप लोग ये जो हमारा बार कोड है इसको भी स्कैन करके अवेल कर सकते हैं इन सभी को। अब चलिए अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे जो आपके कई सारे लीडर हैं, ओके, जो कि आप कह सकते हैं AAP पार्टी है, lead by party chief Arvind Kejriwal ji, उन्होंने वेडनेसडे यानी कि 26 अक्टूबर को आज के दिन बेसिकली ये बोला कि गवर्नमेंट को यहाँ पे लगाने चाहिए हमारे जो लक्ष्मी जी हैं और गणेश जी हैं उनकी तस्वीरें currency पे, इससे हमारी जो prosperity है कंट्री की ये बढ़ेगी। देखिए दोस्तों इसी बात को देखते हुए यहाँ पे आप कह सकते हैं जो BJP है उसने, आपको मैं बताना चाहूँगा बेसिकली कि जो BJP है ये कहीं ना कहीं आपको ये बोल रही है कि वो यू टर्न लेने हैं अपने अप्रोच को लेके, ओके, Hindu gods पे, और जो Congress है दोस्तों उसको लेके। यहीं पे मैं बताऊं आपको जो Kejriwal जी हैं इन्होंने B-team आप कह सकते हैं लेके आई है अपनी, जो आप कह सकते हैं BJP-RSS का है उसको लेके, जो कि आप कह सकते हैं पूरा ही एक अलग आप कह सकते हैं डिज़ाइन पे लेके जो चेंज है उसको लेके बात करती है indian currency के, उन सभी पे ये बात कर रही है। तो ऐसे करके ये जो डिमांड है ये करी गई है बाय the Aam Aadmi Party.
अब कौन डिसाइड करता है बेसिकली कि हमारा जो आप कह सकते हैं नोट है ये दिखने वाला है, या फिर हमारे जो कॉइन है ये कैसे दिखने वाले हैं, इसे डिसाइड डिसाइड कौन करता है, कौन है आप कह सकते हैं किसके पास इतनी पावर है जो कि ये बात को ध्यान रख रहा है। देखिए दोस्तों, अगर कोई चेंजेस होते हैं डिज़ाइन में या फिर जो फॉर्म है बैंक नोट्स का, कॉइन है, इनको डिसाइड किया जाता है by the Reserve Bank of India और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। कोई भी अगर चेंज आएगा दोस्तों डिज़ाइन के अंदर, currency में, हमारी जो नोट है उस पर, वो अप्रूव होगा by the RBI central board और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। इन दोनों के बिना आप कह सकते हैं परमिशन के चेंजेस नहीं हो सकते हैं। अगर चेंजेस होते हैं डिज़ाइन ऑफ कॉइन्स के अंदर तो ये आप कह सकते हैं पूरे तरीके से प्रेरोगेटिव रहेगा हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट का, मतलब कि उनके ही अंडर में इसका पूरा चार्ज आता है और दे टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब आरबीआई का क्या रोल है, किस तरीके से आरबीआई आपको पता है कि इशू करती है नोट्स को, लेकिन कि कैसे? देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो इंटरनली काम करती है डिज़ाइन को लेके, और ये लिखा गया है दोस्तों, आप कह सकते हैं जो बात आती है बेसिकली ये आई है आरबीआई सेंट्रल बोर्ड की तरफ से। Section 22 of the Reserve Bank of India Act 1934, उसके अंदर आरबीआई के पास अकेला ऐसा राइट है कि वो बैंक नोट्स को इशू कर सकती है, और कोई आप कह सकते हैं ऐसी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जिसके पास ये अधिकार है। और सेक्शन 25 के अंदर ये भी लिखा है दोस्तों, the design, form and material of the bank notes shall be such as may be approved by the central government after the consideration of the recommendation made by the RBI central board. इस तरीके से ये लाइन उसके अंदर लिखी है कि जो डिज़ाइन है, फॉर्म है, ये मटेरियल, जो भी चीज़ें होने वाली है वो अप्रूव होगी किसकी तरफ से, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से, और रिकमेंडेशन कौन देगा, आरबीआई उसकी रिकमेंडेशन देगी। RBI department of currency management दोस्तों, जिसको यहाँ पे करंटली हेड कर रहे हैं बाय द डिप्टी गवर्नर जो है टीबी रवि शंकर जी, इनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये एडमिनिस्ट्रेट कर सकें core functions of currency management का। अकॉर्डिंग टू दोस्तों आरबीआई वेबसाइट, जो डिपार्टमेंट है वो एड्रेस करता है पॉलिसीज़ को और ऑपरेशनल जो भी इशू हो रहे हैं to the designing of the bank notes, forecasting demand होगी नोट्स की या कॉइन्स की, इंश्योर करना कि स्मूथ डिस्ट्रीब्यूशन हो बैंक नोट्स का, कॉइन्स का थ्रू आउट द country. अगर कोई यहाँ पे रिट्राइवल आता है अनफिट नोट्स का, वो ये देखते हैं। अनकरंट जो कॉइन्स है इनके बारे में कुछ देखना है तो वो ये देखते हैं। ओके, सर्कुलेशन कोई दिक्कत आ रही है वो ये देख रहे हैं। इंटीग्रिटी बैंक नोट्स की ये लोग इनके अंडर में आता है। तो सब कुछ दोस्तों ये लोग संभाल रहे होते हैं। कौन डिपार्टमेंट है इनका, मैं बता दूं आप लोग को, इनका एक अलग है डिपार्टमेंट ऑफ currency मैनेजमेंट, ये सब कुछ इनके अंदर में आता है। अब देखिए दोस्तों, ये कौन डिसाइड करता है कि जो मिंटिंग है कॉइन्स की ये होने वाली है। ओके, देखिए कॉइनेज एक्ट 2011 के अंदर आप कह सकते हैं ये लिखा है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके पास ये पावर है कि वो डिज़ाइन और जो मिंट है कॉइन्स का ये कर सके। कई सारे आप कह सकते हैं डोमिनेशन में, डिनोमिनेशन में बेसिकली। और अगर कोई ऐसा केस आता है आप कह सकते हैं जहाँ पे आ, कोई रोल है आरबीआई का वो काफ़ी लिमिटेड है to the distribution of coins को लेके, वो भी सप्लाई होगी बाय दी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। हमारी जो गवर्नमेंट है ये डिसाइड करेगी कितनी क्वांटिटी में कोई कॉइन बनने वाला है। मिंटेड का मतलब होता है, आप लोगों ने देखा होगा कि जो नोट्स हैं वो इशू होते हैं और जो कॉइन है वो मिंट होते हैं बेसिकली। इस तरीके से हम मान सकते हैं बेसिकली क्या चीज़ हमारी चल रही है। ओके, क्योंकि बनते हैं वो मेटल के होते हैं ना, तो आप अलग प्रोसेस होती है इनकी बनने की। ओके, ईयरली बेसिस पे आप कह सकते हैं जो आरबीआई है ये यहाँ पे रिसीव करती है कॉइन्स वगैरह को और सेंट्रल गवर्नमेंट जो है इन बातों को कहती है। कॉइन यहाँ पे चार जगहों पे मिंट होते हैं और चारों ही जगह जो है वो हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ओन है। मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता और नोएडा के अंदर इन चार जगहों पे जो कॉइन है ये मिंटेड होते हुए दिखाई देते हैं हमें। अब कैसे यहाँ पे जो आरबीआई ये करेंसी का मैनेजमेंट करता है, देखिए जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है दोस्तों ये कंसल्ट करता है विद दी सेंट्रल गवर्नमेंट और अपने स्टेक होल्डर्स के साथ, और जो एस्टिमेट है क्वांटिटी की बैंक नोट्स की वो आप कह सकते हैं डिनोमिनेशन में रहती है हर एक ईयर वाइज बेसिकली। इन सभी को दोस्तों यहाँ पे आप कह सकते हैं अलग अलग जो वेरियस यहाँ पे प्रिंटिंग प्रेसेज हैं वहाँ पे सप्लाई के लिए लगाया जाता है। और अगर हम लोग बात करते हैं क्लीन नोट पॉलिसी के बारे में, तो वहाँ पे जो आरबीआई ये प्रोवाइड करता है गुड क्वालिटी के bank notes to the public. और यहाँ पे साथ ही दोस्तों मैं बता दूं कि जो नोट्स हैं जो कि रिसीव होते हैं बैक फ्रॉम द सर्कुलेशन उन्हें भी एग्जामिन किया जाता है। जो यहाँ पे आप कह सकते हैं फिट हैं फॉर द सर्कुलेशन उन्हें ही यहाँ पे री इशू कर दिया जाता है। मतलब बेसिकली जो खराब हो गए नोट उनको यहाँ पे वापस आरबीआई लेगी, उन्हें चेक करेगी, उनमें जो दिक्कत है उन्हें दूर करेगी या फिर उन्हें दोबारा से बनाएगी और फिर उन्हें दोबारा से री इशू कर देगी। इस तरीके से होता है। तो नए नोट्स जो है वो साल में एक बार बनते हैं, जितने नोट्स बनने हैं वो बन जाएंगे, वही सर्कुलेट होते हैं। उनमें कोई प्रॉब्लम है तो वो आरबीआई खुद अपनी तरफ से दूर कर देती है, बट अदरवाइज इसके अलावा और कुछ भी नहीं होता है। देखिए यहाँ पे टू ऑफ इंडिया जो करेंसी है जो नोट प्रिंटिंग प्रेस में रखती हैं, जैसे कि नासिक में हो गया और जो देवास है वहाँ पे, ये दोनों ही ओन्ड है दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। दो और हैं दोस्तों, एक है मैसूर में और एक है सलबोनी में, ये आरबीआई के द्वारा ओन है। ये पूरे तरीके से आप कह सकते हैं सब्सिडरी है भारतीय reserve bank reserve bank note Mudra limited की। यहाँ पे जो बैंक नोट है दोस्तों जो कि डिनोमिनेशन में रहते हैं वो है आपके दस रुपये के, बीस के, पचास, सौ, दो सौ, पाँच सौ और दो हज़ार, ये करंटली यहाँ पे इशू हो रहे हैं। जो नोट्स हैं दोस्तों दो रुपये के और पाँच रुपये के, ये अब नहीं इशू होते हैं। ओल्डर जो नोट्स हैं दोस्तों उनको यहाँ पे डिनोमिनेशन में रखा गया है। अगर वो सर्कुलेशन होते हैं वो लीगल है। अगर हम लोग यहाँ पे जो एक रुपये का जो नोट है उसको इशू करते हैं वो ओके। साथ ही दोस्तों इसका सर्कुलेशन भी लीगल टेंडर पे पाया जाता है, इन्हें रोका नहीं गया है, पर ये बनते नहीं अब, नए नहीं बनेंगे बेसिकली दो के और पाँच के नोट। अगर है किसी पे तो चला लो भाई, कोई दिक्कत नहीं है उसकी, लेकिन नए तो नहीं बनेंगे, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा।
अब यहाँ पे कई तरीके के अलग अलग हमारे नोट्स हैं जो कि इशू में अब तक, जैसे कि सबसे पहला हो गया अशोक पिलर नोट्स। ये पहला बैंक नोट था जो कि इशू हुआ था इंडिपेंडेंट इंडिया में और रुपी वन पे नोट पे 1949 के अंदर। ओके, अब दोस्तों मैं बता दूं कि इसको एग्जिस्टिंग डिजाइन में रखा गया था क्योंकि जो नए बैंक नोट्स आए थे उसे रिप्लेस किया गया था। पहले वाले नोट्स में जब भारत आज़ाद नहीं होता उस टाइम पे किंग जॉर्ज का सिंबल था विद लायन कैपिटल। ओके, अब लेकिन दोस्तों अभी वाला जो सिस्टम है उसमें क्या रखा गया था, हमारा अशोक जो पिलर है उसे, जो सरनाथ वाला है वाटरमार्क विंडो, वो वाला रखा गया था इसके अंदर। दूसरा 1996 के अंदर दोस्तों महात्मा गांधी सीरीज बनती है पूरी एक, उसके अंदर सभी जो बैंक नोट्स थे जितने भी आते हैं उसमें आप कह सकते हैं पोर्ट्रेट थी महात्मा गांधी जी की। ओके, वो भी यहाँ पे हमें फ्रंट साइड से देखने को मिलती है। और उसके साथ साथ मान लीजिए आप लोग जो लैंड कैपिटल है अशोक पिलर वाला, वो भी हमें देखने को मिलता है, जिसकी तरफ वो लोग देख रहे हैं बेसिकली लेफ्ट मूव करके। आपने देखा होगा पुराने वाले जो नोट्स हैं उनमें इस तरीके से रहा था। फिर महात्मा गांधी सीरीज आती 2005 वाली, एमजी सीरीज 2005, इसके अंदर दोस्तों डिनोमिनेशन लाया गया था दस रुपये, बीस, पचास, सौ, पाँच सौ और हज़ार का। इनके अंदर दोस्तों यहाँ पे नई सिक्योरिटी फीचर्स डाले गए थे कंपैरेटिवली 1996 वाले एमजी सीरीज से थोड़ा और यहाँ पे सिक्योरिटी की बात करी गई थी। ओके दोस्तों, अब आप लोग को याद होगा कि 8 नवंबर 2016 को 500 के और 1000 के जो नोट थे इन्हें बंद कर दिया गया। मिड नाइट में रात में मोदी जी आते हैं और बोल देते हैं कि भाई ख़त्म तो ख़त्म। उस दिन से दिक्कत चालू लोगों की, बहुत दिक्कत हुई लोगों को। आप लोग बताइएगा आपको क्या दिक्कत हुई थी। फिर दोस्तों अगली सीरीज आती है 2016 वाली ही, महात्मा गांधी न्यू सीरीज थी दोस्तों। इसके अंदर नोट्स में हाईलाइट किया गया था हमारे कल्चरल हेरिटेज को, साइंटिफिक अचीवमेंट्स हमारी कंट्री की, और जिसके अंदर दोस्तों यहाँ पे डायमेंशन को रिड्यूस कर दिया गया। नोट्स सब दोस्तों काफ़ी ज़्यादा वॉलेट फ्रेंडली हो गए और एक्सपेक्टेड करा गया कि इन्हें यहाँ पे हम लोग मतलब ये बहुत कम अब वियर या फिर टीयर होंगे, बेसिकली फटेंगे कम। जो कलर था स्कीम उसको भी शार्प और विविड रखा गया, थोड़ा चमकता हुआ। आप लोगों को पता होगा कि अब तो पिंक से नोट आने लगे हैं जो कि बहुत चमकते हैं। 2000 का नोट है वो काफ़ी बड़ा, आप लोगों ने देखा होगा वो, तो वैसा नोट आया। जो पहला यहाँ पे बैंक नोट आता है दोस्तों अपनी नई सीरीज में, वो 2000 का बनता है आपका। आपको याद होगा कि जो कि इशू हुआ था उसी दिन 8 नवंबर 2016 को ही, with the theme of Mangalyaan. Okay, फिर इसके बाद दोस्तों बैंक नोट की सीरीज आती है जिसके अंदर 500 के, 200 के, 1000 के, 100 के, बेसिकली 1000 का तो बंद हो गया, 50, 20 और 10 के इंट्रोड्यूस करते हैं और फिर वही चलते हुए अभी तक हमें देखने को मिल रहे हैं। ओके, तो आई होप कि अब आपको जो चीज़ें समझ में आई होंगी बेसिकली कि क्या बातें आई हैं बैंक नोट की, पहले क्या थी, आपकी क्या डिमांड है, कैसे इशू होता है, कौन इशू करता है, कौन सी कमेटी है, कौन सा डिपार्टमेंट है, ये पत, सब पता लग गया होगा। अब भी कोई डाउट है इसको क्लियर कर लीजिएगा कमेंट सेक्शन में पूछ के। आई होप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then take care and have a nice day.